Hello and very warm welcome to all of you. कैसे हैं आप सब? मैं आपका मेंटर और एक बार फिर से आपके सामने उपस्थित हो गया हूं LearnEnglishWithoutRules के एक नए और फ्रेश सेशन के साथ। आज का सेशन एक बार फिर से सभी के लिए बहुत ज्यादा महत्व रखता है। जी हाँ, बारी है आज वोकैबुलरी के सेशन की और मैं यहां पर उपस्थित हुआ हूं इस सीरीज के छठे एपिसोड के साथ। कहने को तो मैंने सिर्फ पिछले पांच सेशन में 25 वर्ड्स बताए हैं, लेकिन आप अच्छे खासे से बता सकते हैं कि क्या इसकी संख्या 250 के आसपास है या नहीं। क्या आपने बहुत सारे वर्ड्स सीखे या नहीं सीखे। अगर आप पहली बार इस सेशन को देख रहे हैं तो जी हाँ, ये इस सीरीज का छठा एपिसोड है, लेकिन इससे पहले ऑल्टरनेट डेज पर पीछे की तरफ बढ़ेंगे तो आपको पांच सेशन और मिलेगा जिसे आपको देखना चाहिए, नोट डाउन करना चाहिए और रिवीजन करते रहना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर बिना समय गंवाए हुए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। नोटबुक और पेन लेकर के तैयार हो जाइए। देखते हैं कि आज के सेशन में कौन-कौन से, अ, पांच नए वर्ड्स लाए गए तथा उसके Antonyms क्या है, सिनोनिम्स क्या है, पार्ट्स ऑफ स्पीच की फैमिली में वो कहां से बिलोंग करता है और इन शब्दों को सेंटेंस में कैसे उपयोग किया जाता है। चले देखा जाए। आइए हम आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और बारी-बारी से आपके सामने लाए गए वर्ड्स को रखते हैं, पूरे विस्तार से उस पर बातचीत करेंगे, सेशन को शुरू करेंगे। लेकिन उससे पहले जो लोग इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि यहाँ से अपलोड की गई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले और आपका कोई भी सेशन मिस ना हो। और हाँ, लाइक और शेयर करने में कंजूसी नहीं कीजिएगा। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हम जब भी शुरू करते हैं एक welcome coat से शुरू करते हैं और देखिएगा कि आज का जो कोटेशन है ये विंस्टन चर्चिल महोदय का है। देखिए इन्होंने क्या कहा है, कहा है कि success is walking from failure to failure. मतलब है कि सफलता जो है वो असफलता से असफलता की ओर चलना है। कैसे भाई? With no loss of enthusiasm. मतलब है उत्साह में कोई कमी किए बिना असफलता से असफलता की ओर चलना ही सफलता है। अब इस बात में बहुत बड़ा रहस्य छिपा हुआ है। हम आजकल के जो बच्चे हैं उनमें अक्सर ये कमी देखते हैं कि एक दो बार वो असफल होते हैं और वो ये मान लेते हैं कि मेरे से नहीं होगा। मैंने कई बार कहा है, बहुत सारे महान लोगों के उदाहरण आपके सामने हैं। मैं हमेशा से यही बात कहता हूं कि अगर आप सफल होने की इच्छा रखते हैं तो असफलता की परवाह करना छोड़ दीजिए।
जब तक वो मंजिल ना मिले तब तक बिना थके, बिना हिम्मत हारे, बिना उत्साह में कमी किए आप प्रयास करते रहें। बिल्कुल एक दिन सफलता आपके कदम चूमेगी। लेकिन अगर आप हिम्मत हारेंगे तो सारी मेहनत बेकार हो जाएगी, आपने जितने यत्न किए हैं सब मिट्टी में मिल जाएगा। देखिए क्या अच्छा लाइन इन्होंने कहा है, क्या अच्छी बात इन्होंने कही है कि success is walking from failure to failure with no loss of enthusiasm. उत्साह, ऊर्जा बहुत जरूरी है। नकारात्मक ऊर्जा आपके सत्यानाश का कारण बन सकती है, इसलिए आपको ऊर्जावान होना चाहिए और उत्साहित होना चाहिए। चाहे किसी प्रकार की परिस्थिति हो, आपके मन में ये बात निष्ठा से होनी चाहिए कि मुझे किसी भी कीमत पर सफल होना है, चाहे कितनी भी असफलता का मुंह क्यों ना देखना पड़े। चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और यही उम्मीद करते हैं कि ये ऊर्जा आप में भी बने और बनी रहे हमेशा से जीवन के अंतिम क्षण तक, ताकि आप सफलता की नई ऊंचाइयों को छू सकें। चलिए आज के सेशन का पहला वर्ड, लेकिन उससे पहले <laughs> मैंने एक बात यहां पर लिखी है कि रिवीजन करना पड़ेगा दोस्त, अदरवाइज सारी मेहनत बेकार। बिल्कुल रिवीजन बहुत जरूरी है। चलिए आज के सेशन का जो पहला वर्ड है वो है मैनलीनेस। क्या है? मैनलीनेस। मैनलीनेस मैन से जुड़ा हुआ है, तो कहीं ना कहीं पुरुषार्थ से जुड़ा हुआ होगा, है ना, एटीट्यूड ऑफ मैन से होगा। तो इस ये जो है नाउन की तरह इस्तेमाल होता है दोस्त। नाउन सफिक्स जो है एन ई एस एस, ये जहां लगा होता है, मैं कई बार इसकी चर्चा कर चुका हूं, और ये नाउन सफिक्स की तरह यूज होता है। मतलब ये है कि जिस किसी भी शब्द में ये होगा वो नाउन होगा। तो पहला शब्द क्या है? मैनलीनेस। चलिए मीनिंग क्या है? Having the characteristic of an adult male. Characteristic किसका हो? एडल्ट मेल का, उसको हम कहते हैं मैनलीनेस। मीनिंग क्या है? पुरुषार्थ। पहले से क्लियर है, मैंने कहा था कि पौरुष जैसे व्यवहार का जो सेंस आएगा उसको हम कहेंगे मैनलीनेस। सिनोनिम्स क्या है? मैस्कुलिनिटी, है ना, मैस्कुलिनिटी ये वर्ड है मैस्कुलिन से बना हुआ। मैस्कुलिनिटी का मतलब होता है पौरुष से। अगला जो है विगर, विगर का मतलब होता है जोश, ऊर्जा, पुरुषत्व से। अगला है विरिलिटी। विरिलिटी जो है इसका मतलब भी होता है पुरुषार्थ, पौरुष, पुरुषत्व से होता है। अगला है स्पंक। स्पंक का मतलब होता है उत्साह, हिम्मत, वीर्य, पौरुष। देखिए ये कई सेंस में इस्तेमाल होता है, लेकिन मिला जुला करके सबकी मीनिंग जो है वो मैनलीनेस जैसी ही है। मैस्कुलिनिटी, विगर, विरिलिटी, स्पंक, ये चार वर्ड है जो मैनलीनेस के सिनोनिम्स के तौर पर इस्तेमाल होता है। चलिए एंटोनिम देखें। फेमिनिटी, ये फेमिनिन वर्ड से बना हुआ है। फेमिनिटी मतलब होता है नारी जैसा, स्त्री की प्रकृति वाला, है ना, स्त्रीत्व से इसका मीनिंग करते हैं। और I T Y ये भी जो है नाउन सफिक्स की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है? नाउन सफिक्स की तरह काम करता है, जिस किसी भी शब्द में ये हो। अब देखिए आपको लगेगा कि ये सर क्यों बताते हैं। जब आप एंटोनिम सिनोनिम्स चुन रहे होते हैं तो आप शब्दों की प्रकृति पहचान कर उसे एलिमिनेट कर सकते हैं अगर ये आपके जहन में होगा, इसीलिए जानकारी बहुत जरूरी है। चलिए दूसरा जो है वो है एफेमिनेसी।
एफेमिनेसी का मतलब होता है जनानापन, मतलब है स्त्री जैसा, स्त्रीनता से होता है, नारी की प्रकृति से होता है, स्त्रीत्व से होता है एफेमिनेसी। उसके बाद है वुमेनिसनेस। वुमेनिसनेस का मतलब भी होता है स्त्रैन यानी स्त्री जैसा, वुमेन से आया है वुमेनिसनेस, इसको नाउन बना दिया उसको, स्त्री जैसा, स्त्रीत्व की बात करने के लिए शब्द को रखा गया है। उसके बाद देखिए मूल्यवृत्ति। मूल्यवृत्ति का मतलब होता है नारित्व से, है ना, मूल्यवृत्ति का मतलब होता है नारित्व से, और यह भी मैनलीनेस के Antonyms के तौर पर इस्तेमाल होता है। तो हमारे पास आज का जो पहला वर्ड है वो है मैनलीनेस। सिनोनिम्स क्या है? मैस्कुलिनिटी, विगर, विरिलिटी और स्पंक। एंटोनिम क्या है? फेमिनिटी, एफेमिनेसी, वुमनिसनेस और मूल्यवृत्ति। चलिए सेंटेंस देखें। Manliness was essential for coping with such dangerous working condition, है ना, मैनलीनेस बहुत जरूरी था ऐसे डेंजरस वर्किंग कंडीशन से लड़ने के लिए, मुकाबला करने के लिए, सामना करने के लिए, वहां से बाहर निकलने के लिए, जो भी सेंस है उसके लिए डटे रहने के लिए। तो यहां पर क्या है कि manliness was essential for coping with such dangerous working condition. एक बार फिर से हम रिवीजन कर दें। पहला वर्ड मैनलीनेस मतलब नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, मतलब है पुरुषार्थ। सिनोनिम्स क्या है? Masculinity, vigour, virility and spunk. और एंटोनिम क्या है? फेमिनिटी, एफेमिनेसी, वुमेन्सनेस और क्या है? मूल्यवृत्ति। चलिए सेशन का अगला वर्ड और है एफेमिनेट। पिछले वर्ड में एफेमिनेसी एक वर्ड आया, उसी से मिलता जुलता है, वो नाउन था और ये है एडजेक्टिव। ये एडजेक्टिव की तरह काम करता है। जी हाँ, एफेमिनेट मतलब होता है हैविंग अनसुटेबल फेमिनिन क्वालिटीज। अब देखिए ये पुरुषों में या किसी में जो स्त्री नहीं है उसमें अगर अनसूटेबल फेमिनिन कैरेक्टरिस्टिक पाया जाए उसके लिए हम ये वर्ड इस्तेमाल करते हैं एडजेक्टिव के तौर पर। एफेमिनेट इसका मतलब होता है नारी जैसा, स्त्रीन स्त्री का व्यवहार। सिनोनिम देखिए वुमेनिस। वुमेनिस का मतलब होता है नारी जैसा, बिल्कुल वही है स्त्री जैसा जिसका आचरण हो, व्यवहार हो, शारीरिक बनावट हो, उसकी बात करेंगे। उसके बाद है अनमैनली, ये भी हो गया नारी जैसा, जिसका पुरुष जैसा व्यवहार नहीं होगा, पुरुष जैसी संरचना नहीं होगी, उसके लिए हम कहेंगे अनमैनली। अगला है गर्लिश, लड़की के जैसा, है ना, स्त्री के समान, कन्या के समान, है ना। और है सिशी, इसका मतलब भी होता है स्त्रीन, यानी स्त्री के जैसा, नारी के जैसा। तो मेरे पास चार सिनोनिम आ गए एफेमिनेट के, क्या क्या? वुमेनिस, अनमैनली, गर्लिश और सीसी। चलिए एंटोनिम देखें। मैनली, बिल्कुल इसका उल्टा, मैनली हिम्मती, मर्दाना। तो आप यहां अनमैनली का आप डरपोक से भी रख सकते हैं, यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। विरिल मतलब होता है वीर्यवान, पौरुषयुक्त। अगला है विगरस, मतलब होता है सशक्त और पौरुष से। अगला है स्पंकी, स्पंकी का मतलब होता है बहादुर और साहसी। देखिए यहां पर एफेमिनेट एक एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल होता है, इसका मतलब होता है नारी जैसा। सिनोनिम की बात करें तो वुमेनिस, अनमैनली, गर्लिश और सिशी, ये चार सिनोनिम मैंने आपको बताए। और एंटोनिम की बात करें तो इसमें आ जाएगा मैनली, विरिल, विगरस और स्पंकी।
सेंटेंस देख लेते हैं। कह रहा he had extremely effeminate hands and gestures, मतलब उसके पास जो है ना extremely effeminate hands and gestures थे, मतलब नारी जैसा हाथ और उसका गेस्चर था, है ना। दूसरा वर्ड क्या है? एफेमिनेट। पहला वर्ड क्या था? मैनलीनेस। तो एफेमिनेट के सिनोनिम कौन कौन से? वुमेनिस, अनमैनली, गर्लिस और सिशी। एंटोनिम कौन कौन से? मैनली, विरिल, विगरस और स्पंकी। चलिए आज के सेशन का अगला वर्ड वो है रिमोर्स। रिमोर्स एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है। कैसे इस्तेमाल होता है? एक नाउन की तरह। जब भी सेंटेंस में इस्तेमाल करेंगे ये नाउन की तरह प्रयोग होगा। इसका मतलब क्या है? A feeling of deep regret, है ना, यूजुअली फॉर सम मिसडीड। अगर कोई आपसे गलती हो जाए तब जो पश्चाताप करते हैं, रिग्रेट का मतलब होता है पश्चाताप करना, और बहुत ही डीप पश्चाताप करना, है ना, पश्चाताप करना, रिग्रेट। ये नाउन की तरह भी इस्तेमाल होता है। रिग्रेट शब्द जो है, रिमोर्स का मतलब होता है फीलिंग ऑफ डीप रिग्रेट, मतलब है पश्चाताप या पछतावा। चूंकि ये नाउन है तो यहां पर हम करना नहीं जोड़ेंगे, यहां मैंने रिग्रेट के लिए लिया है, वैसे यहां पर भी होना चाहिए पश्चाताप। आप इसको नहीं लिखेंगे क्योंकि डीप के बाद है। चलिए सिनोनिम क्या है? रिग्रेट। देखिए अफसोस और पश्चाताप ये नाउन की तरह भी इस्तेमाल होता है, इसलिए हमने रिग्रेट को लिखा पहला। दूसरा क्या है? कंट्रीशन। कंट्रीशन का मतलब भी होता है पश्चाताप या पछतावा, C O N T R I T I O N, contrition का मतलब पश्चाताप। दूसरा है कंपंक्शन, इसका मतलब भी होता है आत्मग्लानि या खेद। अगर आत्मग्लानि किसी चीज से है तो आपने कुछ कर दिया जो आपको गिल्ट फील करा रहा हो, आपको लग रहा हो कि नहीं आपसे गलती हो गई है, तो उसके लिए कहते हैं कंपंक्शन। अगला वर्ड है पेनिटेंस, मतलब होता है पश्चाताप या पछतावा। अब आ गई एंटोनिम्स की बारी, उससे पहले हम एक बार फिर से इसको दोहरा ले। रिमोर्स का मतलब होता है पछतावा, रिमोर्स का मतलब पछतावा, ये एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है। सिनोनिम्स कौन कौन सा है? रिग्रेट, कंट्रीशन, कंपंक्शन और पेनिटेंस। क्या क्या है? रिग्रेट, कंट्रीशन, कंपंक्शन और पेनिटेंस। चलिए एंटोनिम देखें। रिलेंटलेसनेस है ना, क्या है रिलेंटलेसनेस? मतलब होता है कठोरता। कठोरता कहने का मतलब है आपसे कोई गलती हो गई बट आप अडिग हैं कि भैया हम पश्चाताप पश्चाताप नहीं करेंगे, आप बहुत दुष्ट प्रकृति के हैं, ठीक है। तो यहां पर जो है वो क्या है? रिलेंटलेसनेस का मतलब होता है कठोरता, है ना। इम्पेनिटेंस, यहां जो है पेनिटेंस मतलब हो गया इसका पश्चाताप रहित। इम्पेनिटेंस का मतलब हो गया पश्चाताप रहित, जिसको कोई आत्मग्लानि नहीं है, कोई खेद नहीं है, वो हम इसके एंटोनिम के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। किसके एंटोनिम के तौर पर? रिमोर्स के एंटोनिम्स के तौर पर। सिनोनिम्स में क्या इस्तेमाल करेंगे? रिग्रेट, कंट्रीशन, कंपंक्शन और पेनिटेंस। चलिए अगला जो एंटोनिम है वो है हैप्पीनेस। बिल्कुल कोई पश्चाताप पश्चाताप नहीं, जो है लाभकारी हो, उत्पादक कह सकते हैं उसका। ऑब्डरेसी का मतलब होता है अटलता, कठोरता। बिल्कुल मैंने कहा ना, अटलता कठोरता जिनके पास होगा वो पश्चाताप कभी नहीं करेंगे, उनमें उनके मन में कभी भी आत्मग्लानि होगी ही नहीं। कोई भी गलती होगी वो कठोर होंगे, अटल होंगे, तो भाई वो उस बात को सोच ही नहीं पाएंगे। तो यहां जो मेरा एंटोनिम आ गया वो आ गया रिलेंटलेसनेस पहला, दूसरा इम्पेनिटेंस, तीसरा हैप्पीनेस, चौथा ऑब्डरेसी, है ना।
ऑब्डरेसी का मतलब होता है अटलता या कठोरता। सिनोनिम्स में क्या क्या आ गया? रिग्रेट, कंट्रीशन, कंपंक्शन और पेनिटेंस। चलिए सेंटेंस देख लें। अच्छा, एक और वर्ड है रिपेंटेंस, यहां आया, उल्टा आ गया इसका। चलिए इसमें आ गया एक वर्ड रिपेंटेंस। चलिए रिपेंटेंस का मतलब भी पश्चाताप और पछतावा से है। क्या है? पश्चाताप और पछतावा से। चलिए सेंटेंस देख लें अब इसका। She felt no remorse at leaving them without notice, मतलब है कि उसे कोई पश्चाताप महसूस नहीं हुआ उसे बिना नोटिस के छोड़ने पर। शी फेल्ट नो रिमोर्स, है ना, उसे कोई पछतावा नहीं हुआ, कोई आत्मग्लानि नहीं हुई at leaving them without notice. तो तीसरा वर्ड क्या आ गया आज के सेशन का? Remorse, a feeling of deep regret. Synonym में कौन आया? रिग्रेट, कंट्रीशन, कंपंक्शन, पेनिटेंस और रिपेंटेंस, है ना। रिपेंट का मतलब भी होता है पश्चाताप करना। उसके बाद एंटोनिम में आ गया relentlessness, impenitence, happiness and obduracy. चलिए आज के सेशन का अगला वर्ड क्या है? एक्रिमनी। ये एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है। एक्रिमनी जो है वो नाउन की तरह इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए इसका मतलब क्या है? एंगर एंड बिटरनेस, क्रोध और कड़वापन। क्या है? एंगर एंड बिटरनेस। अब देखिए वही है कड़वाहट, रूखापन, एंगर एंड बिटरनेस। सिनोनिम्स देखिए, पहला ही आ गया बिटरनेस, इसका मतलब होता है कड़वापन या अप्रसन्नता। अगला जो है वो है रैंकर। रैंकर का मतलब होता है विद्वेष, मनमुटाव, है ना। जहां पर भी आया करवाहट और रूखापन तो भाई मनमुटाव होगा ही, रैंकर। अब देखिए एनमिटी, एनमिटी का मतलब होता है शत्रुता, वैमनस्य और बैर, है ना, दुश्मनी को भी हम वैर कहते हैं, तो एनमिटी। अगला है ग्रज। ग्रज का मतलब होता है द्वेष या ईर्ष्या। जब मन में कुछ झंझलाहट हो, मनमुटाव का भाव हो तो उसको कहते हैं ग्रज। आगे देखिए मैलिस का मतलब होता है विद्वेष या द्वेष। तो एक्रिमनी मेरा चौथा वर्ड है, ये एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है। इसका मतलब क्या होता है? एंगर एंड बिटरनेस, है ना, क्रोध और करवापन, रूखापन। हिंदी में सिनोनिम्स कहेंगे bitterness, rancour, enmity, grudge and malice. क्या क्या है? बिटरनेस, रैंकर, एनमिटी, ग्रज और मेलिस। चले एंटोनिम देखें, कर्टसी। कर्टसी का मतलब होता है शिष्टता, भद्रता, शालीनता, जो तरीका है, विनम्रता, वो होता है कर्टसी। अब देखिए अगला है ना, जीनियलिटी का मतलब होता है मेहरबानी, सज्जनता। क्या है? जीनियलिटी का मतलब मेहरबानी, सज्जनता। कॉर्डियलिटी का मतलब होता है मैत्री या सरलता, सच्चाई। देखिए जैसे ही मैत्री आई तो ये इसका उल्टा हो गया, रूखापन और करवाहट का। क्या है? कॉर्डियलिटी का मतलब होता है मैत्री, सरलता, सच्चाई। जीनियलिटी का मतलब मेहरबानी, सज्जनता। अगला जो वर्ड है वो है सुआविटी। सुआविटी का मतलब भी होता है शिष्टता और नम्रता। सुआविटी का मतलब भी क्या होता है? शिष्टता और नम्रता। तो जो चौथा वर्ड है मेरा वो है एक्रिमनी। ये एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, एंगर एंड बिटरनेस, करवाहट या रूखापन। सिनोनिम्स है बिटरनेस, रैंकर, एनमिटी, ग्रज और मैलिस। एंटोनिम क्या क्या है? Courtesy, geniality, cordiality and suavity, है ना।
चलिए सेंटेंस देख लें। Sivan was poisoned by anger and acrimony, है ना। सिवान जो है पूरी तरह से जहर से युक्त हो गया था। किस वजह से भाई? क्रोध और करवाहट से, है ना, क्रोध और रूखापन से। Sivan was poisoned by anger and acrimony. चलिए चौथा वर्ड एक बार फिर से रिवीजन करें। एक्रिमनी एक नाउन है, इसका मतलब होता है एंगर एंड बिटरनेस, करवाहट या रूखापन। अगर हम सिनोनिम की बात करें तो इसमें आएगा bitterness, rancour, enmity, grudge and malice. क्या क्या आएगा? बिटरनेस, रैंकर, एनमिटी, ग्रज और मेलिस। जो एंटोनिम की बात करें तो कर्टसी, जेनियलिटी, कॉर्डियलिटी और क्या आएगा? सुआविटी। चलिए आज के सेशन का आखिरी वर्ड ये है वेसिलेशन। क्या है? वेसिलेशन। सबसे पहले मैंने आपको बताया है टी आई ओ एन, ये मेरा नाउन सफिक्स की तरह काम करता है, है ना। किस तरह से काम करता है? नाउन सफिक्स की तरह। देखिए एक नाउन है। चलिए इसका मतलब होता है इनडिसीजन इन स्पीच और एक्शन, मतलब है कि अपने स्पीच में और एक्शन में डिसीजन ना ले पाने की स्थिति, है ना, हिचकिचाहट, निश्चय न कर पाने की स्थिति। वेसिलेशन का मतलब हेजिटेशन, हमको लगता है सिनोनिम्स में आ ही जाएगा। चलिए देखिए पहला ही है, सिनोनिम्स में क्या आया? हेजिटेशन। इसका मतलब क्या होता है? हिचकिचाहट। चलिए अगला क्या है? इनडिसीजन। इनडिसीजन का मतलब क्या होता है? जहां पर हम डिसीजन ना ले पाए, असमंजस या दुविधा, है ना, फिक्स भी कह सकते हैं। चलिए अनसर्टेनिटी, यहां का मतलब भी वही हो गया, अनिश्चितता। चलिए अगला जो है एंटोनिम वो है सर्टेनिटी, मतलब है निश्चितता। एलाक्रिटी, इसका मतलब होता है तत्परता, उत्साह और जोश। इसका मतलब है कि आप फिट एंड फाइन है, उत्साह से भरे हुए हैं, तो एनर्जी से फुल है, तो मतलब है कि आप निश्चय कर पाने की स्थिति में हैं, इसीलिए एलाक्रिटी का इस्तेमाल हम यहां पर करते हैं इसके एंटोनिम में। और क्या है? सर्टिट्यूड का मतलब होता है यकीन या निश्चय। क्या होता है? सर्टिट्यूड का मतलब होता है यकीन या निश्चय। जहां पर निश्चय आ गया तो हिचकिचाहट की बात खत्म हो गई। चलिए डिटर्मिनेशन, बड़ा ही कॉमन वर्ड है। डिटर्मिनेशन का मतलब होता है दृढ़ता या निर्णय ले पाने की स्थिति, है ना। तो देखिए मेरा जो आखिरी वर्ड है वो है वेसिलेशन, इसका जो सिनोनिम है वो है हेजिटेशन, इनडिसीजन, अनसर्टेनिटी, और जो एंटोनिम है वो है सर्टेनिटी, एलाक्रिटी, सर्टिट्यूड और डिटर्मिनेशन। चलिए सेंटेंस देख लें। कह रहा after some vacillation sister Agatha decides to give them a place to hide. मतलब है कुछ अनिश्चितता और हिचकिचाहट के बाद सिस्टर अगाथा ये तय करती है कि उसे छुपने की जगह दी जाए, है ना। तो जो आखिरी वर्ड है वो क्या है? वेसिलेशन। ये एक नाउन की तरह इस्तेमाल होता है, मतलब है इनडिसीजन इन स्पीच और एक्शन, हिचकिचाहट, निश्चय न कर पाने की स्थिति। सिनोनिम क्या है? हेजिटेशन, इनडिसीजन, अनसर्टेनिटी। और इधर जो मेरा एंटोनिम है वो है सर्टेनिटी, अलाक्रिटी और सर्टिट्यूड और डिटर्मिनेशन। उम्मीद करता हूं कि आज के सेशन में जो वर्ड्स मैंने आपके सामने रखे, इसमें से बहुत कुछ आपके लिए नया होगा और ये सेशन आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहा। बहुत सारे वर्ड्स आपने इससे सीखे और अब तक के सारे सेशन आपके लिए मजेदार रहे हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा, आप इसे लाइक कर दें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि यहाँ से अपलोड की गई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले और आपका कोई भी सेशन मिस ना हो। समय यहाँ से विदा लेने का, बहुत जल्द इसी तरह के एपिसोड के साथ फिर आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक आप घर में रहें, त्योहार मनाएं, लेकिन अपने परीक्षा की तैयारी जोर शोर से करते रहें, उसमें कोई भी कमी ना होने दें। LearnEnglishWithoutRules के सेशन से this is B K Singh signing off. Keep reading, keep practicing. Thank you, God bless you.